काराकाट लोकसभा क्षेत्र से चुनाव हार जाने के बावजूद भी पावर स्टार पवन सिंह ने जो किया है उसकी तारीफ जमकर की जानी चाहिए। हमको ये कहने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए कि पवन सिंह ने काराकाट के लिए जो किया वो कोई नेता, मंत्री, कोई सांसद वहां का करता तो बात कुछ और ही होती। आपको बता दें कि हम बात कर रहे हैं श्रेया हत्याकांड की, जिसको लेकर Bihar का बाजार जो है वो पूरा गर्म है और लगातार Bihar वासी श्रेया के साथ न्याय हो इसकी मांग कर रहे हैं। आपको बता दें कि बीते दिनों पवन सिंह अपनी पूरी टीम के साथ अब काराकाट लोकसभा क्षेत्र के औरंगाबाद के नबीनगर की रहने वाली श्रेया रानी के परिजनों से मुलाकात करते हैं, उनको सांत्वना देते हैं, ढांढस बंधाते हैं और पवन सिंह बहुत बड़ी बात भी कह जाते हैं। पवन सिंह कहते हैं कि प्रशासन की तरफ से कार्रवाई के लिए सात दिन मांगा गया था, जिसमें से तीन दिन गुजर चुका है और हम चार दिन की इंतजार करेंगे। अगर चार दिन के अंदर प्रशासन की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया जाएगा, दोषियों को नहीं पकड़ा जाएगा, सजा नहीं दी जाएगी, तो हम चार दिन के बाद Bihar सरकार से मुलाकात करेंगे और प्रस्ताव रखेंगे कि इस पूरे मामले के दोषी को पकड़कर सजा दी जाए। आपको बता दें कि पवन सिंह ने श्रेया के घर पहुंचकर श्रेया के परिजनों से मुलाकात की और ढाढ़स बधाते हुए पवन सिंह ने यह भी कहा कि देखिए, हम इस पूरे मामले को लेकर कुछ भी बोलने की स्थिति में नहीं है, हम सिर्फ इतना कहना चाहेंगे कि ये जिसके साथ हुआ है उसका दर्द सिर्फ वही समझ सकता है जिसकी श्रेया बेटी थी। इसके अलावा पवन सिंह ने यह भी कहा कि मेरी मांग बस इतनी है कि निर्दोष फंसे ना और दोषी बचे ना। यानी पवन सिंह ने कहा कि इस पूरे मामले की बहुत अच्छे से जांच होनी चाहिए और प्रशासन को यह पता लगाना चाहिए कि आखिर इतने बड़े घटना को अंजाम दिया किसने, और जैसे ही दोषी पकड़ में आते हैं बिना सोचे समझे बिना देरी किए उनको तुरंत से सजा मिल जानी चाहिए। आपको बता दें कि पवन सिंह पहुंचते हैं श्रेया के घर में, परिजनों से मिलते हैं, मुलाकात करते हैं, बातचीत करते हैं, सांत्वना देते हैं और तमाम मीडिया कर्मियों से बातचीत भी करते हैं। और बातचीत के दौरान पवन सिंह कहते हैं कि बस चार दिन का इंतजार आप सब और करिए, चार दिन के अंदर प्रशासन अगर अपनी तरफ से कोई एक्शन नहीं लेती है, अगर प्रशासन लिपापोती का काम करेगी या ढिलाई करेगी, उसके बाद हम Bihar सरकार से भी मिलने में देरी नहीं करेंगे। इसके बाद पवन सिंह की तारीफ सोशल मीडिया पर जमकर हो रही है। लोग कह रहे हैं कि ये सोचने वाली बात है कि जो पवन सिंह काराकाट से हार कर दूसरे नंबर पर कह सकते हैं कि जीत दर्ज कराते हैं, वो पवन सिंह अगर अभी सांसद नहीं है, बावजूद इसके वो क्षेत्र में जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, जो भी श्रेया रानी अब इस दुनिया में नहीं रही उनके परिजनों से मुलाकात कर रहे हैं, सांत्वना दे रहे हैं, तो अगर ये पवन सिंह काराकाट से चुनाव जीत गए होते तो क्या कुछ करते अपने क्षेत्र के लिए। ये बहुत बड़ी बात है।
Pawan singh चाहते तो नहीं जाते क्योंकि वो चुनाव नहीं जीत पाए वहां से। कायदे से देखा जाए तो वहां राजा राम सिंह को जाना चाहिए था जो इंडी गठबंधन के प्रत्याशी थे और उन्होंने भारी मतों से काराकाट से जीत भी हासिल की, लेकिन Pawan singh हार जाने के बावजूद भी वहां जाते हैं। अभी तक श्रेया रानी के घर पर कोई नेता, मंत्री, सांसद नहीं पहुंचा है, लेकिन Pawan singh एकमात्र ऐसे इंसान हैं जो बिना किसी देरी के सिर्फ तीन से चार दिन के अंदर परि जो श्रेया रानी के परिजन हैं उनके घर पर जाकर उनसे मुलाकात की है, बातचीत की है और ये मांग की है कि श्रेया के साथ न्याय निश्चित रूप से होना चाहिए। बाकी आपकी इस पर क्या राय है, आप Pawan singh के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में।